खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर दोस्तों हमने स्कूल्स में, कॉलेजेस में बहुत सी बातें पढ़ी हैं, लेकिन उन पर जब फिल्म आती है तो देखना तो बनता है बॉस। ऐसे में मैं पहुंचा हूं दोस्तों Friday first day first show पे जानने के लिए ऑडियंस से कि ऑडियंस, दर्शक क्या सोचती हैं इस फिल्म के बारे में, कैसी लगी उन्हें कंगना की फिल्म, ये कंगना का डायरेक्शन, कंगना की एक्टिंग वगैरह वगैरह सारी बातें जानूंगा ये Friday first day first show की बातें एक्सक्लूसिवली ऑन bollywood spy. मैं हूं राहुल भोज। कैसी लगी आपको?
Very good, amazing film, मज़ा आ गया देख के।
क्या खास है फिल्म के अंदर?
खास खास से 2 times national award winner जो kangana ranaut है वो खास है, बहुत खूबसूरत लग रही है। और जो स्टंट है, जो एक्शन है सोर्ड का, वो बहुत बहुत तो मैग्निफिसेंट तरीके से उन्होंने निभाया।
जी जी ओके। अगर मैं बात करूं फिल्म के डायरेक्टर की, जस्टिस की है फिल्म के साथ उन्होंने?
या बिल्कुल बहुत अच्छी डायरेक्टिंग है, बहुत हर चीज़ को बारीकी से उन्होंने दिखाया है वो चीज़ को रानी लक्ष्मीबाई के बारे में।
ओके,
या
आउट ऑफ 5 कितने स्टार देंगे?
4.5।
क्या इस 26 जनवरी लोगों को जाना चाहिए फिल्म देखने?
Sure, as a Indian सभी लोग ये मूवी देखना चाहिए as a Indian. So India की कहानी है, झांसी की रानी की कहानी है, तो ज़रूर देखें, खास करके लेडीज़। या thank you.
Thank you so much दोस्त, thank you. कैसी लगी?
Film was very nice, amazing movie.
हाँ
5 में से 4 स्टार।
ओके। कंगना का काम कैसा है?
बहुत बहुत अमेजिंग काम है, ऐसे लग ही नहीं रहा है कि वो कंगना है, ऐसे लग रहा है कि सच में like she has portrayed it perfectly Rani Lakshmibai का कैरेक्टर।
ओके, और डायरेक्शन कैसा है? दो डायरेक्टर्स हैं फिल्म के अंदर, एक Krishna Kangana.
I think interview में मोस्टली उसने बोला था कि 70% उसने ही डायरेक्ट किया है कंगना ने और 30% क्रिश ने, but the direction is really nice. First half में थोड़े ग्लिचेस है, लेकिन overall the film is very nice.
कैसी लगी manikarnika?
Manikarnika ठीक लगी मुझे, वन टाइम वॉचिंग है। और मैं इसी फील्ड से बिलोंग करता हूँ, टेक्निकली थोड़ा एडिटिंग और वीएफएक्स मैं भी जानता हूँ, लेकिन मेरे को ऐसा लगा कि जितना बड़े लेवल पे बड़ी स्क्रीन, सिल्वर स्क्रीन के हिसाब से वीएफएक्स नहीं था, ये सीरियल के हिसाब से वीएफएक्स था। और डायरेक्शन वाइज भी मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगी, लेकिन kangana ranaut ने भी डायरेक्शन पार्ट करा है तो इस हिसाब से उसका डेब्यू मान सकते हैं, लेकिन उसको डायरेक्शन नहीं करना चाहिए। वो एक चीज़ में सुपर्ब है एक्टिंग में, तो उसको वही कंटिन्यू करना चाहिए। इस मूवी में भी उसने एक्टिंग बहुत अच्छी करी है, मतलब एपिक जेनर है तो उस हिसाब से उसने बहुत अच्छा करा है, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि उसको और ज़्यादा डायरेक्शन में करना चाहिए।
एक्टर्स की बात करूं तो इसमें बहुत सारे एक्टर्स हैं, सबका काम बता सकते हैं? अंकिता का काम बता सकते हैं आप?
अंकिता लोखंडे के करने के लिए कोई बहुत ज़्यादा कुछ था नहीं, उसने उसको जितना पार्ट लगा उसने बहुत अच्छा करा। और इसके अलावा फिर जीशान आयुब के लिए भी बहुत ज़्यादा कुछ करने के लिए था नहीं, लेकिन सबने अपना पार्ट, बहुत अच्छे एक्टर हैं वो लोग, तो उनने बहुत अच्छा करा अपने हिसाब से। और सॉन्ग्स वाज गुड, बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, ठीक है, वन टाइम वॉचिंग।
और सॉन्ग्स कैसे हैं?
2.5।
Manikarnika बहुत अच्छी है और वो मेरे को पेट्रियोटिक फील ला दिया, जो फील है ना, और जो वार सीक्वेंस इंटरवल के बाद जो वार सीक्वेंस एक नहीं तीन वार सीक्वेंस है, तीन या चार वार सीक्वेंस है, और जिस तरह उसके स्टोरी को ग्रिप किया ना वो बहुत अल्टीमेट है। और kangana ranaut ने कुछ हटके मूवी किया है, पहले वो जिस तरह से करते थे उन्हें फर्स्ट टाइम माइथोलॉजिकल टाइप का मूवी किया, वो काफ़ी अच्छी है।
दोस्त अगर मैं बात करूं डायरेक्शन की, क्योंकि कंगना ने भी डायरेक्ट किया है, क्रिश ने भी डायरेक्ट किया है,
हाँ, मैंने देखा, हाँ, दोनों का डायरेक्शन, kangana ranaut का शायद फर्स्ट टाइम डायरेक्शन है, और क्रिस का जो इसके पहले जो मूवी किया, हाँ, इसके बाद उनका सबसे, मैं मानता हूँ कि सबसे उनका बेस्ट मूवी और सबसे ज़्यादा कठिन भी होगा, क्योंकि ऐसे मूवी माइथोलॉजिकल टाइप की मूवी डायरेक्ट करना बहुत बड़ी कठिन है, इतना क्राउड को हैंडल करना जो भी है बहुत मुश्किल होगा, और जो भी उन्होंने क्या फैंटास्टिक जॉब किया है, और ये मूवी सुपर हिट होगी मेरे अंदाज से।
सॉन्ग्स कैसे?
सॉन्ग्स तो मतलब बहुत ज़्यादा पेट्रियोटिक है, मैं रहूँ या ना रहूँ ये भारतवर्ष रहना चाहिए।
भारत ये रहना
रियली जब ये सॉन्ग बती ना तो अंदर से मेरे को तो बहुत अंदर से फील एकदम गौरव का फील आ रहा था कि we are living in India, जो भी हो, और दूसरे लोगों को भी आएगा फीलिंग है कि ऑल are same. And मैं तो सजेस्ट करूँगा कि मैं दूसरा बार भी देखने वाला हूँ, और क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा प्राउड फील हो रहा है अपने ऊपर कि we are Indians and talking about जो भी Rajput and we are, and I am also Rajput, I am just not praising but I am really feel pride.
okay. Dialogues कैसे हैं फिल्म के? प्रसून सर ने लिखे हैं डायलॉग्स।
हाँ, डायलॉग तो एक बहुत अच्छा है कि भारत में वही जो खड़ा है जो सब छोड़कर नहीं अकेला खड़ा है, नहीं भारत में वही जो खड़ा है जो सब छोड़कर खड़ा है, और ये रेली डायलॉग एकदम जिसने जो भी निछावर कर दिया है देश के लिए तो वो ज़्यादा, जैसे आप नरेंद्र मोदी का ही ले लो, जो मतलब पूरा वो निछावर करके जो खड़े हैं तो उनको सब जानता है, वही जो डायलॉग उनको सूट भी करता है, और ये डायलॉग रियली मतलब है।
बेटी है वो जो सबके अकेला खड़ा है, टिका है समथिंग कुछ ऐसा। जी जी।
जो प्रसून जी को डायलॉग बहुत से और भी हैं, लेकिन ये डायलॉग मेरे माइंड में मत ये आ गई, अच्छी डायलॉग है।
Kangana
Kangana awesome acting, finest acting after whatever Queen, and that was another type of movie, this is another type, this is magical type of movie, this is best movie I think.
Out of 5 कितने star?
Out of 4.5, really impressed with this movie.
Thank you.
Manikarnika true मैं बोलना चाहूँगी इसके लिए, बहुत अच्छी पिक्चर है और एक्टिंग वाइज तो अमेजिंग, जो मतलब इसमें कुछ भी क्लीशे नहीं दिखाया गया जैसे पहले दिखाते हैं कि हाँ ऐसी लड़ाइयाँ होती हैं जो हम बहुत बार देखते हैं, पहले ही गो थ्रू है कि एक्टर ऐसे ही एक्शन करते हैं, इसमें कुछ ऐसा नकलीपन नहीं था पिक्चर में। और स्क्रीन प्ले बहुत अच्छा है और अच्छा हो सकता था, और 90% पिक्चर बहुत अच्छी है और 1000% एक्टिंग
Okay, dialogues की बात करते हैं, गानों की बात करते हैं, प्रसून सर का काम कैसा है?
बहुत अच्छा, अमेजिंग।
कोई डायलॉग?
मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी, बहुत अच्छा था।
आह क्या बात है। और गाने?
गाने सारे ही अच्छे हैं, भारत रहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, अमेजिंग है, अमेजिंग है वो भी।
मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना। Kangana
कंगना तो ऐसी एक्ट्रेस आई नहीं है इंडस्ट्री में, जैसी वो है वैसी आई नहीं है। मैं उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और मैं मतलब रोना आ रहा था मुझे, खुशी का रोना आ रहा था कि मैं ऐसी एक्ट्रेस को देख रही हूँ। बहुत अच्छी, अमेजिंग, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी एक्ट्रेस है वो।
और अंकिता का काम कैसा, debut?
उनको अच्छी अच्छी पिक्चरें मिलनी चाहिए, she deserve. Yes.
Okay, out of 5 how many stars?
5, अगर 10 होते तो मैं 10 देती।
Thank you so much.
<laughs> Okay.
एकदम
नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है bollywood spy में। एक्सपर्ट हैं आप, तो दिल खोल के मुझे बताएं क्या कहना चाहेंगे manikarnika के बारे में।
राहुल जी, हम आपको क्या बताएं, अंग्रेज खुद जब लिख के गए कि मेरी पूरी ज़िंदगी में अगर विद्रोहियों में कोई योद्धा थे तो मर्दानी थी, तो वो झांसी वाली रानी थी।
जी, मर्दानी दी, क्या बात है
जब वो खुद लिख के गए तो अब हम बताने लायक क्या होते, हम तो बहुत छोटे शख्स हैं।
जी।
और आपका भी एक रिव्यू मैंने पढ़ा था कि कल देखा था कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और आज मैंने महसूस भी किया कि इस पिक्चर में रोंगटे खड़े होते ही है।
वाह, क्या बात है सर, क्या बात है सर। सर कैसा काम किया है सब कलाकारों ने? मैं सबसे पहले अंकिता की बात करना चाहूँगा क्योंकि वो इसमें डेब्यू कर रही हैं, Jhalkari Bai.
Jhalkari Bai का जो रोल अंकिता लोखंडे ने किया है वो बहुत ही अच्छा है, और उसने उसका रोल बहुत कम है लेकिन बहुत ही सुपर रोल किया है।
Okay okay. Zeeshan Ayyub sir?
उनका भी रोल अच्छा है।
Okay, हाँ जी।
डेनी का रोल है, सुरेश ओबेराय का रोल है, एक कुलभूषण खरबंदा है, उन लोग का सबका रोल है और बहुत अपीलिंग डायलॉग्स है इसमें और सबको बोलने का मौका मिला है।
कुलभूषण खरबंदा जी। ओके, कंगना पे अभी नहीं जाते हैं, अभी फिल्म की राइटिंग की बात करते हैं, डायलॉग्स की बात करते हैं, वो कैसा है? क्योंकि प्रसून सर ने डायलॉग्स लिखे हैं।
हाँ, प्रसून सर को हेड्स ऑफ है इतने अच्छे डायलॉग लिखने के लिए, बहुत ही अच्छा डायलॉग लिखा है। इसमें मेन फेमस तो यही है कि हम रहे या न रहे, भारत रहना चाहिए। और दूसरा एक उन्होंने बोला है कि हिंदुस्तान का संस्कार रहा है कि पहले हम शांति चाहते हैं, फिर कोई बदमाशी करे तो हम क्रांति करते हैं।
हाँ, एग्जैक्टली
ये बहुत अच्छी बात लिखी है और ये भारत देश को लागू पड़ती है।
जी। वाह वाह वाह। सॉन्ग्स कैसे हैं सर?
सॉन्ग्स बहुत अपीलिंग है, हार्ट टचिंग है। एक गाना बहुत ही अच्छा है,
विजय भव?
हाँ, विजय भावा, तो हाँ, जिसमें युद्ध करने का प्रिपरेशन चलता है और सब विजय भाव विजय भाव करके बोलते हैं, और उसके पिक्चराइजेशन बहुत अच्छा है।
ओके, वो जिसमें प्रिपरेशन चल। Okay okay. Sir action scenes जो कि फिल्म की जान है कह सकते हैं, सेकंड हाफ ले लीजिए आप, पूरा एक्शन से भरा पड़ा है, वो कैसे हैं सर?
सेकेंड हाफ में पानीपत की लड़ाई बोलिए, महाभारत हम लोग बचपन में देखते थे जब बनी थी, और वो जब युद्ध के जो सीन दिखाए जाते थे उस वक़्त टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ी नहीं थी और आज इतनी आगे है, तो हूबहू उससे भी अच्छा देखने को मिला।
जी जी।
जो ग्राउंड में जो लड़ाई होती है हाथी घोड़ा लेके तोप लेके, वो जो मतलब प्रस्तुतिकरण चित्रीकरण जो बोलिए आप, इतनी अच्छी तरह बताया गया कि लग रहा है कि सही में युद्ध हो रहा है।
जी, क्या बात है। कंगना ने एक्शन सीन्स अच्छे किए हैं
हाँ, बहुत अच्छा। उसमें हर हर महादेव बोल के तलवार लेके करती है। और जो हम लोग बचपन से बोलते हैं कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, और उसने जो काटे हैं अंग्रेजों को, उसमें तो मज़ा आ जाता है एकदम पूरा।
जी। वो तो झांसी वाली रानी थी जी। क्या बात है सर, आपका जोश बढ़ते हुए दिख रहा है।
जो 100
Last but not the least, Kangana का काम कैसा है as a director and as a actor?
as a director she will get 90 marks from 100 and character wise जो इन्होंने एक्टिंग की है वो 5 में 5 बनते हैं।
Ji,
एक्टिंग बहुत सुपर है। और कभी कभी ऐसा भी लग रहा था कि हम 1857 में हूबहू झांसी को ही देख रहे हैं, झांसी की रानी को ही देख रहे हैं।
क्या बात,
कहे कि झांसी की रानी का ओरिजिनल चेहरा या ओरिजिनल शरीर तो किसी ने देखा नहीं है, उसकी तो बातें हम लोगों ने पढ़ी और सुनी है, और इसमें तो लग रहा था कि क्या ऐसी ही होगी, और वैसा एहसास होता था कि ऐसी ही होगी।
देखा नहीं जी जी, वाह क्या बात।
So she is looking like a great, माने क्वीन बोलिए या वॉरियर बोलिए, जो बोलिए, झांसी की रानी।
चलते चलते देशवासियों को आप क्या कहना चाहते हैं इस फिल्म के बारे में, एक लास्ट मैसेज।
देशवासियों को अपील कर सकता हूँ कि 26 जनवरी का अवसर भी है और भारत देश में आज हम आज़ादी से अगर घूमते हैं तो जिन्होंने देश को आज़ाद कराने में अहम भूमिका निभाई है उनको याद भी करना चाहिए और उनको देखना भी चाहिए।
जी
और इस तरह की पिक्चर बने तो नवयुवान जो है हमारे, उसको समझ में आता है कि पिछले लोगों ने कितना भोग दिया है।
जी, okay, thank you so much sir, thank. खूब लड़ी मर्दानी वो तो कैसी लगी आपको Manikarnika the queen of Jhansi?
झांसी वाली रानी थी। बहुत अच्छी लगी। बचपन से सुनते आते थे स्कूल के सिलेबस में कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी, तो उसको आज पिक्चराइजेशन में देखा हमने, फिल्म के तौर पर देखा, अच्छा लगा।
सर अगर मैं बात करूं फिल्म की स्टोरी विजेंद्र सर ने लिखी है, विजेंद्र प्रसाद जी ने, और फिल्म के डायलॉग्स जो लिखे हैं वो लिखे हैं प्रसून जोशी जी ने। कैसा काम है इनका, क्योंकि कहीं ना कहीं कहानी का मेन हीरो जो कहते हैं वो यही लोग हैं।
अच्छा है, प्रयास अच्छा है, बढ़िया है, डायलॉग अच्छे हैं, सॉन्ग अच्छे हैं।
सॉन्ग्स कैसे हैं सर?
बेसिकली मुझे वो गाना बहुत अच्छा लगता है, हम रहें ना रहें भारत देश रहना चाहिए। <laughs>
कंगना का काम कैसा है, उस पर जंप मारने से पहले मैं आपको अंकिता के बारे में पूछना चाहता हूं आपसे।
हाँ, अंकिता का डेब्यू हुआ है लेकिन अच्छा है, फिल्म में भी उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है।
कंगना
कंगना का परफॉर्मेंस अच्छा और एज ए डायरेक्टर प्रयास भी अच्छा है उनका।
कितने stars?
3.5 star देना चाहूँगा।
Thank you so much. मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए। दोस्तों ऑडियंस के बीच क्रेज आपको नजर आ रहा है, जो भी दर्शक आ रहा है हर कोई Manikarnika the queen of Jhansi की तारीफ पे तारीफ किए जा रहा है। तो ऐसे में भाई 26 जनवरी का मौका है, आप लोग जाइए, जाकर देश की बेटी यानी कि manikarnika क्वीन ऑफ झांसी, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर जो फिल्म आई है वो ज़रूर देखिए और kangana ranaut के काम को भी ज़रूर देखिए दोस्तों, क्योंकि वो फिल्म में फैंटाबुलस है। अपने रिव्यूज़, अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिल्म देखने के बाद डेफिनेटली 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 बताएं यार, क्योंकि ये देश की बात है, ये रानी लक्ष्मीबाई की बात है। कहाँ बताएं? आपके फेवरेट चैनल bollywood spy में। मैं हूँ Rahul Bhoj along with camera person Vishal.